चोरा हा चोरा हा जीवन ऐसा चोरा चोरा हा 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 चोरा ह अक्षर रा के तीन रूप पहचान गई ना? रसी नहीं तो बनाया था अक्षर रा अक्षर रा को दूसरे अक्षरों से मिला कर लिखने के लिए उसके तीन रूप प्रयोग में आती है रा को उलटतो और इसका जो गुलाई वाला हिस्सा है ना? उपर वाला वो है इसका एक रूप और दूसरा है नीचे का तेड़ा हिस्सा रा का तीसरा रूप इसी तेड़े हिस्से को दो जगे रखने से बन जाता है एक बार फिर देखी रा रा को उलट दिया इसका गुलाई वाला हिस्सा है पहला रूप दूसरा है नीचे का तेड़ा हिस्सा और इस तेड़े हिस्से को दो जगे रखतो तो बन गया तीसरा रूप अरे वही मैं क्या अंदर आ सकता हूँ आदर्श तुमने तो चौकादेनी की आदर डाली है चिठी में भी नहीं लेका कि तुम आने वाले हो आव बैठो मैं तो सोच रही थी कि तुम अभी अमेरिका में ही हो गए उस वत कैसे लिगता तब इयाद आई ही था अमेरिका क्यो नहीं गया बस यूही तुम्हारी याद आई ही हो अलोटा मेरी याद एक दिन पैठे पैठे में सोचने लगा तुम्हारे पास सब कुछ है तुम्हारे पिता अमेरिका में करोड़ पती है तुम जीवन में हर सुख हर आराम पा सकती थी लेकिन तुम्हे अपने एक मकसद एक उदेश्य के लिए अपनी पूरी जिंदगी गुजारने का फैसला कर लिए एक बात बताओ तुम डॉक्ट्री पढ़ने गय थे या सन्यास लेने अगर मैं जोगिया कपड़े पहन कर जंगलों में निकल जाओं तो सन्यास ही और अगर किसी मरीज को देखने मिखल जाओं तो डॉक्टर आधश अगर इसे यूँ देखा जाए तो डॉक्ट्री तो सबसे बड़ा सन्यास है लेकिन उदेश सेवा करना हो धन का माना नहीं चांतियों मैं अमेरिका क्यों जा रहा था और फिर किसलिए नहीं गया मैं क्या जानब मैं तुम्हारे पिता से तुम्हारा हाथ मांगने जा रहा था फिर गए क्यों नहीं इसलिए कि कहीं तुम हिंकार ना कर दो इसलिए सीधा तुम्हारे पास चला आया कि पहले तुमसे पूछ लूँ पिर तुम्हेरे विदेशी पिता से? तुमने ठीक ही किया मैं शायद उनकी बात नहीं मानती मेरी बात मानोगी मैं सिर्फ अपनी माँ की बात मानूगी माँ? तुम्हारी माँ तो मर गई, है न? लेकिन आदर्श मेरी माँ ने मौसी की रूप में जनम लिया है अगर मौसी ने हाँ कर दी तो देखो अब मैं गाउं की सीधी साधी लड़की हूँ मान लूंगी उनका अदेश सच गीता लेकिन एक बात याद रहे हमारे गाउं में दहेज का लेंदेन बिल्कुल नहीं होता अरे दहेज नहीं चाहिए मैं अभी तुम्हारी मौसी से बात करके आता हूँ अरे ठेरो सुनो तो नमस्ते बेनू बेनू आज मैं जो कुछ तुम्हारे लिए लाए हूँ न उसको देखकर तो तुमको बहुत हसी आएगी ये अक्षर कैंसे होते हैं ये कीरे मगोरे की तरह है बहुत है रा की मात्राएं इन मात्राओं को कई जगा इस्तेमाल करते हैं जैसे बताओ देखो ये मात्रा है ऐसे और दूसरी रा की मात्रा वो ऐसे लिखी जाएगी एक और रा की मात्रा है वो है ये यू देखा भेनो कैसी कैसी होती है रागी मात्रा हैं अच्छी होती है न कोई किसी तरीके की तो कोई कैसी अच्छा एक बात इन सब मात्राओं को तुम दोहराती रहना बराबर और सब को बताती रहना कि इन मात्राओं को ऐसे लिखते हैं ऐसे, दूसरी मात्रा, ये, एक तरीके की और ये, ये. अरे सुदा, देखियो गटी कौन है? जरूर आधर्श भाहिया होंगे, गौरी अभी आकर बता गई थी. पूसरी मैं आईए रखियो आईए. नमस्ते मासी. अए एक आईखियो. आईए आई बैटो. गीता बेहन जी ठीक है? आई ठीक, बईसरा तुम्हारी शादी में ना आने का मुझे बहुत दूख है. इए लो तुम्हारी शादी का तोपा. इसकी क्या जरूवति लेले बेटी भाईया इसनी प्यार से दे रहा है, ले, हैसल में भाईया, परेम की साधी तो ऐसी हुई कि हमें भी पता ना चला, ने तो गीता भेंजी से कम से कम लिखवा थी तो सही मौसी कीता ने मुझे बताया था, मेरी नजरों में तो आपकी इज़त पहले से ही बहुत थी मौसी, लेकिन इस खटना के बाद तो आप मेरी नजरों में और भी महान हो गई है, अरे बेटा, भगवान जो करता अच्छे के इलिए करता है, बता, सुंदर पुरवाले इत्ते ल करका भी, तो फिर प्रेम का रिस्ता सुदा से पहले क्यों नहुआ? अरे बेटा, सुदा मेरे सामने इत्ती सी थी, बच्ची, अब बच्ची से कब बड़ी हो गई, पता ही ना चला, और जब पता चला, तब तक उसकी सगाई हो गई थी, ये भी अच्छा ही हुआ मौसी, इ बेटी का, अच्छा, गीता का, हाँ मौसी हाँ, मौसी तुम तो जानती हो, कि मुझ में सिर्फ एक ही खराबी है, और वो है सिगरेट, इसके अलावा मेरे अंदर और कोई खराबी नहीं है, छोड़ दे इसे भी, छोड़ दे, बहुत खराब चीज है, ठीक है मौसी, ये की जोड़ी है, मेरी बात जरूर मन जाएगी, अरे मौसी, वो बहुत जिद्धी है, अब बस तुम ही उसे मना सकती हो, अरे उसने मुझे मा कहा है, तो कैसे नहीं मानेगी मेरे बात, और तुससे अच्छा लड़का मिल कहा सकता है उसे, इत्ता महान डागदर, ये बात है आज रुक जाता हूँ, अब ये मैं जवाब जान करी जाऊँगा, अरे तु हाँ समझ, मुझे गीता पे भी भरोसा है और अपने उपर भी, अरे मौसी, तुम शाम तक तो उससे बात करी लोगी, तो मैं रुक ही जाता हूँ, अरे जरूर कर लूँगी, सुदा, हाँ माजी बेटा भाईया के लिए कुछ खाने को तो ला, अभी लाई पहचाना, ये क्या है, ये है ट्रक, दर्शन सिंग का ट्रक, त, त के नीचे, र, क, ट्रक इसे तो पहचानती ही हो, छाया देने वाला व्रिक्ष, व, व के नीचे, री, और क्ष, व्रिक्ष अरे, ये तो बहुत वर्शा हो रही है, वर्शा, व, श, आकडंडा, और श पर, र, वर्शा ट, ट के नीचे, र, उपर एकी मात्रा, आधा क, ट, और र, बन गया ट्रेक्टर ट्रेक्टर के उप्योग से हम पैदावार बढ़ा सकते हैं देख बेटी, मैं तो यू कहूं, कि तुझे आधरस से अच्छा पतीव ना मिलनेगा मासी, मैं आधरस को उन दिनों से जानती हूं, जब वो पढ़ता था और मैं ये भी जानती हूं, कि वो बहुत अच्छा है तो फिर मैं ये रिष्टा मंजूर समझूं नहीं मासी, मुझे ये रिष्टा मंजूर नहीं है मंजूर नहीं? वगर क्यों बेटी? मासी, मेरी कुछ बजबूरिया है इसमें बजबूरी कैसी? मासी, मेरी माँ अनपढ़ थी और मेरे पिता का छोटा सक व्यापार था लेकिन जब मैं पैदा हुई न तो उनका व्यापार धीरे धीरे बढ़ने लगा बहुत भाग्यवान मानते थे मुझे ठीकी तो समझते थे उस व्यापार से जब उनके पास पैसे आने लगे तो वो अमरीका चले गए और वहां जाके दूसरी शादी कर ली मेरी मा को छोड़ दिया पेटी तेरी मा का क्या हुआ मर गई कुछ परसों बात उन्हें अपने आन पर होने का बहुत दुख था इसलिए उनकी मौत के बाद मैंने फैसला किया कि मैं गाउं जाओंगी और हर एक को पढ़ाओं ये तो इस गाउं का भाग है कि तेरे चैसी लड़की इस गाउं में मौसी आदर चाहेगा ना कि शादी करने के बाद मैं उसके साथ शहर में जाके रहूं इतना बड़ा सा अस्पताल है उसका बहुत बड़ा डॉक्टर है वो लेकिन मैं मैं काउं छोड़का नहीं जा सकती हाँ ये तो सोचने की बात है मौसी तुम आदर से कहना कि वो मुसे खुद बात करे ये ठीक रहेगा पर बेटी तु ठीक से सोच ले और कोई ऐसा रास्ता निकालियो जो पीच का हो मैं आपकी बात याद रखूँ ये मौसी लेकिन मेरा मन कहता है ये शादी नहीं हो सकती हैसी आशी उपात मत बोले बेटी ता राकास्वर का ट्रक व शा राकास्वर आकारंडा वर्शा क रीकास्वर शा छोटी की मात्रा किर्शी पा छोटी की मात्रा का राकास्वर बडी की मात्रा विक्री पा राकास्वर धा आका डंडा ना प्रधान ता राकास्वर एकी मात्रा अधा का वा ट्रेक्टर बेहनों हम आज सीखेंगे एक अक्षर ग्यर अक्षर जा को पहचानती हुना अब जाकी ना पकड़कर मोड़ दो नीची की और बन दिया ग्यर देखें ये पर्चे मेरे पास हैं इन्हें भरकर दाखिल करना है हमारे गाउं से पांच लोग चुने जाने हैं मैंने आप लोगों से प्रार्थना की थी कि आप पांच नाम चुन कर ले आएं जिन पर सब की सहमती हो अब बताईए क्या आपने ऐसा कर लिया है जी है ऐसा कर लिया है इसमें पहला नाम है वो तो आप ही का है आप भाई मुझे रखने अरे मुझे अब इस उमर में कहां गा सिंखते हो कुछ नए लोगों को मैदान में लावा नए लोग भी है आपके अलावा बाकी सब लोग नए है फिरा गामवालों की उड़ से आप से अनुरोद है कि आप इसे मालने जैसे फिर गामवालों की इच्छा दूसरा नाम है रहीम चाचा का लेकिन हच करके जल्दी ही लोट आएंगे क्यों कामवालो मंजूर है मंजूर है और तीसरा नाम है गोवर्दन चाचा का आपका आदेश था कि दो पंच औरते हो आदेश नहीं भई अनुरोद था उनमें पहला नाम कमला का है कमला पढ़ी लिखी भी है और जो काम वो कर रही है वो बहुत बड़ा काम है क्यों कामवालो मंजूर है और पांचवा नाम मेरी मां सीता देवी का है सीता देवी सीता देवी हमारे लिए बहुत आदरनी है मगर यह नियम भी तो हम ही ने बनाया है कि हमारे ग्राम सभा का हर एक पंच पढ़ा लिखा होना चाहिए जो आप लोगों ने भैसला किया मेरे बारे में मुझे वो मंजूर है मैं तो बस यही कहने के लिए आई हूँ कि मैं आप पढ़ना लिखना जानती हूँ बोलिये सरपंची कहा लिखूँ और क्या लिखूँ गोरी यहाँ आप बेटी सरपंची यह है मेरी गुरू इसी ने मुझे पढ़ना लिखना सिखाया है नमस्ते क्यों भई तुम लोग तयाय हो ना देखो आज मैं बहुत ज्यान काक्चर लेकर आए हूँ जिसको कहते हैं जय इसको लिखना तो बहुत ही आसान है तो लिखें पहले ये घूमी हुई लकीर फिर हलकी सी छोटी सी बिंदी और बिंदी से मिलाकर ये डूम वाली लकीर उपर ये लेती हुई लकीर फिर बही खड़ा डंड़ा एक चीज और रह गई वो है छत वाली लकीर ये बन गया ग्या एक पाद फिर देखें खुमी मिल लकीर बिंदी डूम वाली लकीर लेती लकीर खड़ा डंड़ा और छत वाली लकीर बन गया अक्षर ग्या समझा गया ना अच्छा तो अब मैं चलती हूँ और जल्दी ही आओंगी मेरा इंतजार करना तुमने मौसी से बात की थी मौसी तुमान नहीं है मैं जानती थी कि मौसी मान जाएंगी तो पर तुमने मुझे मौसी के पास क्यों लेया इसलिए कि मैं सोचने के लिए कुछ समय चाहती थी मैं ऐसा ना करती तो तुम मुझे मौनत ही कहां देते तो तुमने क्या सोचा देखो आदर हम दोनों बहुत अच्छे दोस्त हैं इसलिए तुम चाहता हूँ कि हम जीवन पर साथ रहें अच्छे ये बताओ शादी के बाद मैं कहा रहूंगे शाहरे मेरे साथ और कहां और तुम शाहर में जबकि तुम अच्छी तरह जानते हो कि मैं गाउं किसलिए आई थी ह我们 тобскा है खेखों, 되 sneakers, तुम्हारा ये काम बढ़ाने के लिए अब गाउं में दो लड़कियان हैं जो ये काम कर सकती हैं तुम्हारा इशारा ख़ंगा और सुधा की तरफ है? हाँ आदर, खाव गाउं में दूसरे तरह का काम कर रही है।। बीच मजधार में मैं उससे ये काम नहीं छुड़ा सकती हूँ रही सुधा की बात उसने आगे क्या करना है इसका फैसला उसका पती और वो कर कीता ऐसे बहुत से टीचर्स हैं जिने हम गाओं में भेज सकते हैं और रही उनकी तन्खा की बात अगर ये पंचायत वाले नहीं देंगे तो हम देंगे बस यही बात मैं तुम्हें नहीं समझा सकती आदर्श अगर तन्खा देकर भेजने की बात होती तो अभी तक मैं बहुत से लोगों को भेज चुकी होती अखिर अखिर तुम्हीं क्यों हूँ इसलिए कि नारी को शिक्षित बनाना मेरी जीवन का उद्देश है आदर्श इन छोटी-छोटी बच्चियों में मैं अपनी मा को देखती हूँ जो पढ़ नहीं पाई थी और जिसे उसके पती ने घर से निकाल दिया था नहीं आदर्श नहीं मैं इस काम को अधूरा नहीं छोड़ सकती देखो गीदा तुम अच्छी ताह से सुच लो मैं और इंसार कर सकता हूँ नहीं आदर्श फिर बहुत देर हो जाएगी अपने लिये तो मुझे लगता है अभी भी देर हो चुकी है तुम अपना चीवन समारो मेरी सारी शुप कामना है तुमारे साथ है यहां तो रिशी यग्य कर रहे है य ग्य यग्य शिक्षा से मिलता है ज्ञान ग्य आकाडंडा न ग्यान ग्यान से जीवन का अंधकार दूर होता है ग्यान जिसे मिल जाए उसे ग्यानी कहते हैं ग्य आ न बड़ी ए की मात्रा ग्यानी हमारे आसपास की बहुत सी चीजे ऐसी हैं जिनसे हमें समय, नापतौल, मौसम आदी की जानकारे मिलती हैं इस ग्यान को विज्ञान कहते हैं अमा आज तो मूली के पराथे खिला दे तू मूली के पराथे? सुदा अहां बासी बेटा इसके लिए मूली के पराथे बना दे आज अरे नहीं अमा, पराथे तो मैं तेरे ही हाथ के खाऊँगा अरे बेटा सुदा मुझसे अच्छे पराथे खाऊँगा परेम, बेठा कहीं ऐसा तो नहीं कि तेरी छुट्टी हाम मा, छुट्टी तो खतम हो गई मैं परसों चला जाओंगा सुधा, पानी दियो जरा आई लो बासी, बासी साल भर एक एक दिन करके तेरे आने के दिन की इंतजार करूँ और जब तू आजावे तो उसी दिन से तेरे जाने का दिन याद करकर मुझ सूख लगए ये सोच मा, मैं इतनी जल्दी जाओंगा, उतनी जल्दी वापी साओंगा इस बेर इतनी खुसी मिली तेरे ब्या हुआ, सुधा मेरे घर पर आ गई मैं तो भूली गई थी कि तेरे छुटी खातम हो जावेगी कभी मॉसी, मैं हूँ ना तेरे साथ तेरे बेटे से भी जादा सेवा करूंगी मैं तेरी मैं जानू हूँ बेटा, अच्छी तरह जानू पर इस दिल का क्या करो अच्छा, मैं यू करूंगा शेहर में एक मकान ले लूँगा तो तु महीं चली आना ना मिटा जीते जी अभी ये गाउँ छूटने का नहीं तु ही जा चल पराठे बना दूं तेरे ने अमा, तू बैठे सुधा बना देगी सारा गाउँ मेरी खिली उड़ावे था कि तू पढ़ने क्यों ना आती पढ़ने क्यों ना आती मैं अभी जानू कि शिक्षा मन उसे का कल्यान करे है बिद्या उंचा उठावे है उसे पर मैं कैसे भूलू कि अमरी शिक्षा ही तो तुझे मुझसे दूर कर गई है यह अमा, तू कैसी बात में सोचने लगी मैं बेपड़ा मजूरी करता यही चाहती है न तू तू अपने प्यार में विद्या को भी भूल गई मॉसी गीता बहन जी को देख लू शेहर में पड़ी लिखी लेकिन अब कैसे गाउ में रह रही है हाँ बेटा यह बात मेरी भी समझ में आ गई आना जाना तो सब संजोग की बात है अब अम्मा तू एक काम कर तू स्कूल जाना शुरू करते अरे बेटा गौरी आवे तो पड़ाने मुझे देख अम्मा तू इस गाउं की पंच है अगर तू स्कूल जाएगी तो गाउं की दूसरी ओरतें भी स्कूल आने लगेंगी मैं तो जाने लबूंगी पर तू जाने अपका गया कब लोटेगा ले जब तू बुलाएगी तब आजाओंगा छोटी एकी मात्रा क्या आ न विज्ञान चोरा हा चोरा हा चोरा हा जीवने सा चोरा हा चोरा हा जीवन भर मेलत की जगर पे हमको चलते जाना है रहा में शिक्षा दी चला के रहा में शिक्षा दी चला के अपनी मंजिल पाना है जीवने खी तोरा चोरा हा कर दो